फिल्म की शुरुआत में हमें एक इंटरनेशनल गर्ल स्कूल दिखाया जाता है, जहां पर मिया नाम की एक नई स्टूडेंट आई थी और इसलिए वहां पर कैसी और उसकी दोस्त मिया को परेशान कर रही थी। उन्होंने मजाक मजाक में उसे स्विमिंग पूल में भी ढकेल दिया था। और दूसरी तरफ मिया की सौतेली बहन साशा इसे देखकर इग्नोर कर देती है, क्योंकि वो अपनी बहन मिया की मदद नहीं करना चाहती। इसके बाद साशा की माँ जेनिफर उन दोनों को स्कूल से पिकअप करने आई थी। वहीं दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि मिया के पिता ग्रैंड से जेनिफर ने शादी कर ली थी और इसलिए मिया उसकी सौतेली बेटी थी और साशा उसकी अपनी बेटी थी। लेकिन उन दोनों बहनों के बीच अपनी फैमिली जैसा कोई भी संबंध नहीं था, जो कि काफ़ी अजीब भी था। इसलिए साशा अपनी बहन मिया से जलन की भावना रख के अपने पिता ग्रैंड को बताती है कि स्कूल में मिया को कोई भी पसंद नहीं करता। वह ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि उसे मिया के साथ नहीं पढ़ना था। वहीं उसके पिता ग्रैंड एक समुद्री गोताखोर थे जो समुद्र के भीतर जाकर रिसर्च करते थे। ऐसे ही एक दिन वह अपने क्रू मेंबर्स के साथ समुद्र की गुफाओं में रिसर्च कर रहे थे। तभी उन्हें एक शार्क का दांत भी मिलता है जो वो अपने बेटे मिया को दिखाते हैं। यह देखकर मिया भी उसमें काफ़ी दिलचस्पी दिखाते हुए उस दांत को रख लेती है। अब इसलिए ग्रैंड अपने दोनों बेटियों को करीब लाने के लिए उनसे स्कूल के फील्ड ट्रिप पर जाने के लिए बोल देता है। साशा को यह आइडिया बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ पहले ही प्लान बना चुकी थी, लेकिन ग्रैंड के कहने पर उन दोनों को स्कूल ट्रिप पर जाना ही पड़ा, जहां पर वो अपने ट्रिप में शार्क को देखने वाली थी। इसलिए अगले दिन ग्रैंड के आदमी बेन और कार्ल दोनों बहनों को उनके डेस्टिनेशन पर छोड़ देते हैं। इसके बाद साशा की फ्रेंड एलेक्सा और निकोल भी वहां आती है। वह साशा को अपने साथ चलने के लिए कहती है क्योंकि वह वहां के पास के ही एक खूबसूरत लोकेशन पर समय बिताना चाहती थी, लेकिन वह एक रिमोट एरिया था। अब साशा मियाँ को भी अपने साथ चलने के लिए कहने लगी, लेकिन मियाँ ने उसे मना कर दिया। लेकिन कुछ देर बाद वह केसी को अपने साथ ले जाने के लिए मान जाती है, लेकिन गाड़ी में बैठने के बाद वह चारों लड़कियां केसी को वहीं छोड़कर वहां से निकल गई। अब वह चारों ड्राइव करने के बाद उस लोकेशन पर पहुंच गई जहां पर एक कोकोनट प्लांटेशन था, जिसके बीच में एक बहुत ही सुंदर लेक था। साथ साथ यह समुद्र के किनारे था। इसके आसपास ही ग्रैंड का रिसर्च लोकेशन बना हुआ था। इसके बाद यह चारों लड़कियां आपस में बात करने के बाद सीधे पानी में कूद जाती हैं और वह सभी लेक के मजे लेने लगी। और यह लेक काफी ज्यादा बड़ा और गहरा था क्योंकि कई हजारों साल पहले यहाँ पर एक शहर हुआ करता था, लेकिन समुद्र का जल स्तर बढ़ने के कारण वह समुद्र में ही डूब गया और उस शहर का पूरा हिस्सा वहाँ की छतों से बंद हो गया। और ग्रैंड भी इसी सभ्यता पर रिसर्च कर रहा था। उसने वहां जाने के लिए एक रास्ता भी बनाया था। इसके बाद हम एलेक्सा और निकोल को देखते हैं, जिन्होंने पहले ही पानी में डुबकी लगाने का इंतजाम कर लिया था और वो अपने साथ स्विमिंग गियर भी ले आई थी, जिसे पहनने के बाद में वह चारों लड़कियां पानी में कूद गई। इसके बाद हम देखते हैं कि शुरुआत में उनका ऑक्सीजन लेवल हंड्रेड परसेंट था और उन सभी लड़कियों का प्लान उसे पुरानी सभ्यता को देखकर वापस अपने डेस्टिनेशन पर लौट आना था।
और इसलिए वह भी स्विम करते हुए पानी की काफ़ी गहराई में जाती है ताकि वह उस सभ्यता को देख सके, जहां पर उन्हें एक काफ़ी पतला रास्ता दिखता है जो काफ़ी लंबा भी था। इसके बाद लड़कियां उसी रास्ते से भीतर चली जाती हैं, जहां काफ़ी भीतर जाने पर उन्हें वह पुराना शहर भी दिखाई देता है और उस जगह पर बहुत सारी पुरानी और भव्य मूर्तियां रखी थी। सभी लड़कियों को यह मूर्तियों को देखकर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तभी आगे जाने पर उन्हें एक ट्रेटा फिश मिलती है जो कि वहीं स्विम कर रही थी, जिसकी आंखें नहीं थी। और हम आपको बता दें कि इस तरह की मछलियां केवल मैक्सिको के समुद्र में ही पाई जाती हैं और समुद्र के भीतर अंधेरे में रहने के कारण समय के साथ साथ इनकी आंखें भी गायब हो गई थी। सामान्यतः इस मछली की लंबाई 12 सेंटीमीटर होती है, लेकिन वहाँ पर जो मछली थी उसकी लंबाई काफ़ी बड़ी थी और उन सभी लड़कियों ने वैसी मछली पहले कभी नहीं देखी थी। लेकिन वह मछली निकोल की आवाज़ सुनकर उस पर चिल्लाने लगती है, जिससे निकोल काफ़ी डर गई और डर कर वह पानी के नीचे छलांग लगाने लगी, जिससे वह एक पिलर में जाकर टकराती है, जिसके टकराने से ही वह पिलर गिरने लगा और वहां पर रखी सभी मूर्तियां भी उस पर गिर गई और इसलिए वहां पर काफ़ी ज़्यादा भगदड़ मच गया, जिससे वह सभी डर कर अपनी जान बचाने के लिए काफ़ी दूर चली गई और अलग-अलग हो गई। इसके बाद वह सभी एक दूसरे को ढूंढने लगी। मिया और एलेक्सा को वहीं पर बेन दिखाई देता है, जो ग्रैंड के रिसर्च सेंटर से तैरते हुए यहाँ पर आया था। वह इन दोनों को वहाँ देखकर काफ़ी हैरान होता है, क्योंकि उसे उन्हें यहाँ होने का कोई अंदाज़ा नहीं था। इसके बाद यह दोनों लड़कियाँ उसे अपने साथ हुई घटना को बताने लगती हैं, लेकिन तभी एक वाइट शार्क आकर बेन को अपने साथ पकड़कर ले जाती है और तब उसका खून पानी में मिलने लगा। यह दोनों बेन को मरता हुआ देखकर काफ़ी डर गए और उन्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पर कोई शार्क भी हो सकती है, इसलिए वह तुरंत वहाँ से भागने लगती हैं ताकि वह साशा और निकोल के पास जा सके। इसके बाद वह उन्हें शार्क के बारे में बताकर दोबारा उसी रास्ते से जाने लगी, लेकिन वह शार्क दोबारा से आकर उनका पीछा करने लगी, लेकिन उसका आकार बहुत बड़ा था, इसलिए वह उस रास्ते से नहीं निकल पा रही थी। लेकिन शार्क के लगातार हमले से वहां पर दरारें आ गई और देखते ही देखते वह पूरा शहर ध्वस्त होने लगा, जिससे वह सभी लड़कियां वहीं पर बुरी तरह से फंस गई और यहाँ पर उनके पास अब केवल 40% ही ऑक्सीजन बचा हुआ था, जिसे देखकर सभी और परेशान हो जाती हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि वह शार्क भी उस छोटी मछली की तरह अंधी थी और वह इन लड़कियों की आवाज़ सुनकर ही उन पर अटैक करती थी और उस जगह पर ऐसे बहुत सारी शार्क्स थी। तभी मियाँ को याद आता है कि आखिरी बार जब उसने बेन को देखा था तब उसके पास एक गाइडिंग रहती थी और यह रस्सी सीधे उसके पिता ग्रैंड के लोकेशन से जुड़ी हुई थी, जिसके सहारे वो अपने पिता के रिसर्च सेंटर जा सकती थी। अब इसलिए वह चारों लड़कियां बेन की रस्सी को ढूंढकर उसी रस्सी की तरफ जाने लगती हैं, लेकिन कुछ दूर जाने के बाद कोने में उन्हें रस्सी कटी हुई मिलती है। वो सभी इसे देखकर बहुत परेशान हो गई। तभी उनके सामने एक वाटर अलार्म दिखता है जो काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहा था और उस अलार्म की तेज आवाज़ सुनकर वह शार्क इन पर हमला करती है। फिर उस वाटर अलार्म को पकड़कर अपने साथ ले गई।
शार्क को आता देखकर यह चारों लड़कियां घबराकर नीचे झुक गई, जिससे उनकी जान बच गई। सभी खामोश हो गई और तब शार्क बिल्कुल उनके पास से निकल जाती है। लेकिन इस वक्त साशा का ऑक्सीजन लेवल 25% के नीचे जा चुका था, जिससे उसका ऑक्सीजन अलार्म बजने लगा और उसकी आवाज़ सुनते ही वह शार्क वापस आने लगी। अब शार्क को अपनी तरफ वापस आता देखकर वह सभी पैनिक होकर दोबारा से भागने लगी और इसके बाद में सभी लड़कियां एक पतले रास्ते से होकर जाने लगी और वहां पर एक स्टील की जाली रखी थी, जिससे उन्होंने वहां का रास्ता बंद कर दिया। आगे जाने पर उन्हें एक एयर पॉकेट मिलता है। वह सभी अपना मास्क निकालकर उस एयर पॉकेट से सांस लेने लगी और उन्हें वहां पर कुछ म्यूजिक भी सुनाई देने लगा, जिसकी आवाज़ उनके आसपास से ही आ रही थी। इसलिए मिया उन सभी को वहीं पर रुकने के लिए कहती है और वह खुद उस आवाज़ का पीछा करने के लिए आगे जाने लगी, क्योंकि उसके पास उन तीनों से ज़्यादा ऑक्सीजन था, इसलिए वह इस खतरे का सामना करने के लिए तैयार थी। अब आवाज़ का पीछा करते हुए कुछ दूर जाने पर वह देखती है कि यह आवाज़ कहीं और से नहीं बल्कि कार्ल के पास से आ रही थी, जो अपने साथ लाए एक वाटर प्रूफ स्पीकर पर म्यूजिक सुन रहा था और साथ ही साथ वहां पर वेल्डिंग भी कर रहा था। लेकिन उसके स्पीकर की तेज आवाज़ से वह वाइट शार्क भी वहां पर आ गई। कार्ल अपने काम में व्यस्त था, तब वह शार्क उसके अंडर वाटर लाइट सिस्टम को गिरा देती है, जिससे वह उस शार्क को देख नहीं पाता। लेकिन जैसे ही वो उस लाइट को ठीक करने जाता है कि तभी शार्क उस पर अटैक करके उसे वहीं मार देती है। लेकिन कार्ल मरने से पहले अपने साथ लाइव इमरजेंसी अलार्म को एक्टिवेट कर देता है, जिससे उसके इमरजेंसी की सूचना उसके रिसर्च सेंटर तक पहुंच जाती है। तभी वहां पर मिया आ जाती है, जहां पर उसे कार्ल का अलार्म दिखाई देता है और उसे वहां पर पानी में तैरता हुआ एक सर भी दिखाई देता है, जो कार्ल का सर था। और उसी समय उसका ऑक्सीजन भी खत्म होने वाला था। लेकिन तभी वहां पर उसके पिता ग्रैंड भी आ गए थे, क्योंकि उन्हें उस अलार्म से पहले ही इमरजेंसी का सिग्नल मिल गया था। जिसके बाद मिया अपने साथ हुई सभी घटनाओं को उन्हें बताती है। तब ग्रैंड जाकर बाकी सभी लड़कियों को भी अपने साथ लाता है, लेकिन उसकी आवाज़ सुनकर वह शार्क फिर से उसका पीछा करती है और इस बार वो उस शार्क को चकमा देकर पानी की सतह पर आ जाते हैं। ऊपर आने पर उन्हें एक रस्सी दिखाई देता है, जो पानी से जमीन पर जाने का एकमात्र रास्ता था और उस पर चढ़कर ही वे जमीन पर जा सकते थे। इसलिए सबसे पहले एलेक्स उस पर चढ़ने लगती है, लेकिन जब वह चढ़ ही रही थी कि तभी वहां पर दो शार्क आ जाती है, जिसे देखकर निकोल काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वह भी उस रस्सी पर चढ़ने लगती है जिस पर एलेक्स चढ़ रही थी। लेकिन वह रस्सी बहुत मजबूत नहीं था, क्योंकि वह एक बार में एक ही इंसान का वजन उठा सकता था। इसलिए निकोल एलेक्सा को गिराकर खुद ऊपर चढ़ने लगी, लेकिन उसके ऊपर जाने से पहले ही वह रस्सी टूट जाती है। तब वह सीधा पानी में गिरती है। इसके बाद वह दोनों शार्क उसको काटकर खा जाती है। अब यहाँ पर रस्सी टूटने के बाद उन सभी को ऊपर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं बचा था, इसलिए एलेक्सा डर कर अपना इमरजेंसी अलार्म ऑन कर देती है और अलार्म की आवाज़ से शार्क के भीतर काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस होता है, क्योंकि उन्हें अलार्म का साउंड बिल्कुल भी पसंद नहीं था, जिससे वह सभी शार्क वहां से भाग जाती है। ग्रैंड यह सब चीज़ें देखकर वहां से जाने का एक नया प्लान बनाता है। वह उन्हें बताता है कि यहाँ से कुछ दूर पर एक अंडर वाटर केव है, जहां पर जाने के बाद पानी का बहाव बहुत तेज होता है, जिसके बहाव से वे लोग खुले समुद्र में जा सकते हैं। लेकिन उन तीनों को यह प्लान काफ़ी ज़्यादा रिस्की लगता है, क्योंकि वह शार्क उन पर दोबारा भी कभी अटैक कर सकती थी, इसलिए वे लोग समुद्र के भीतर जाते हैं। लेकिन जैसे ही वे लोग भीतर जाते हैं तभी ग्रैंड के ऊपर एक वाइट शार्क ने हमला कर दिया, जिससे उसकी वहीं मौत हो गई। अब यह देखकर मियाँ और साशा रोने लगी, लेकिन अब उनके पास अपनी जान बचाने के लिए भागने के अलावा कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए वह तीनों पानी के भीतर भागती हैं और उन शार्क से बचते हुए पानी के तेज बहाव की तरफ चली जाती है। लेकिन बीच रास्ते में ही एक शार्क ने एलेक्सा के ऊपर हमला करके उसका ऑक्सीजन टैंक निकाल दिया, जिससे एलेक्सा की मौत ऑक्सीजन की कमी से हो जाती है और वह वहीं पर पानी के भीतर डूब जाती है। लेकिन मियाँ और साशा पानी के तेज बहाव में बहते हुए समुद्र के सतह पर आ गई, जहां ऊपर जाने पर उन्हें एक येलो कलर की बोट दिखाई देती है और उस बोट में से एक आदमी पानी के भीतर मीट फेंक रहा था ताकि वे शार्क उस मीट को खा सके। दोस्तों, यह वही बोट थी जिसमें उनकी स्कूल ट्रिप होने वाली थी और इस बोट ट्रिप के लिए मियाँ और साशा यहाँ पर आई थी। बोट के भीतर समुद्र की मछलियों और शार्क को देखने के लिए ग्लास केबिन बनाया गया था, जिससे पानी के भीतर की चीजें साफ-साफ दिखाई देती थी। और तब हमें वहां पर केसी भी दिखाई जाती है। बोट के भीतर तेज आवाज में म्यूजिक बज रहा था, जिससे उन लोगों को मियाँ और साशा की आवाज़ का पता नहीं चलता, इसलिए वे दोनों काफ़ी ज़्यादा मेहनत से तैरकर बोट के पास जाने लगती हैं। साथ ही दोनों काफ़ी थक भी गई थी। अब बोट के पास पहुंचकर वह दोनों बोट की ग्लास पर नॉक करती हैं कि तभी एक बहुत बड़ी शार्क उन पर हमला करती है, लेकिन दोनों उससे बच गई। बोट के भीतर बच्चे इस दृश्य को देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और सभी बच्चे उन्हें बचाने के लिए बोट के ऊपर आ गए। बोट के क्रू मेंबर उन दोनों को बचाने के लिए एक रस्सी की सीढ़ी फेंकते हैं, जिससे मियाँ सबसे पहले बोट पर चढ़ जाती है। लेकिन जैसे ही साशा बोट पर चढ़ने वाली थी कि तभी उस पर एक शार्क फिर से अटैक करके उसे पानी के भीतर ले जाने लगती है। लेकिन मियाँ अपनी बहन को मरता देख उसे अकेले छोड़ना नहीं चाहती थी, इसलिए वह जहाज पर रखी हुई एक गन लेकर पानी में कूद गई और वह काफ़ी बहादुरी से शार्क पर हमला करती है, जिससे वह साशा को छुड़ाकर बोट पर चढ़ाने में कामयाब हो गई। लेकिन अब जैसे ही मियाँ बोट पर चढ़ने लगती है कि तभी उस शार्क ने मियाँ को अपने मुंह में पकड़ लिया और अब मियाँ शार्क के मुंह में थी कि तभी उसे ग्रैंड का दिया हुआ शार्क का दांत याद आता है, जिसे उसने अपने जेब में ही रखा हुआ था। और तब वो अपने जेब से उस दांत को निकालकर उस शार्क पर अंधाधुंध हमला कर दिया और उसके हमले से शार्क घायल होकर वहां से उसे छोड़कर भाग जाती है। इसके बाद मियाँ भी बोट के ऊपर चढ़ गई और वे दोनों फाइनली एक दूसरे की मदद करने के लिए अब तैयार थी और वे दोनों एक दूसरे की आंखों में देखकर रोने लगती हैं। और यहाँ पर ग्रैंड का उन दोनों बहनों को ट्रिप पर भेजकर मिलवाने का प्लान कामयाब हो जाता है, लेकिन ये देखने के लिए वो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं था। और दोस्तों, ये अमेजिंग मूवी यहीं पर ख़त्म होती है। तो अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं हम आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा और बाय बाय।